शेयर बाजार में निवेश करने और दोगुना मुनाफा कमाने का लालच देकर करोड़ों रुपए की ठगी करने वाली एडवाइजरी कंपनी trade India research के लगभग सात खातों को सीज कर दिया गया है। पुलिस ने कंपनी की डायरेक्टर की तलाश में छापेमार कार्रवाई की, लेकिन वो फरार हो गई है। आरटीआई द्वारा दिए गए पत्र के आधार पर एसपी ने उस परिणाम की घोषणा की है। पूर्व एसपी मोहम्मद यूसुफ कुरैशी के मुताबिक आरोपी अमन मनचंदानी, अजय त्रिपाठी, मंदार कुलकर्णी और अनीश जैन सहित आरोपित चौदह जुलाई तक रिमांड पर रहेंगे और उनसे की गई पूछताछ में खुलासा हुआ है कि कंपनी के कई बैंकों में खाते हैं और उनमें ही निवेशकों से रुपए जमा करवाए जाते थे। एसआईटी द्वारा एचडीएफसी, आईसीआईसीआई बैंक, एसबीआई सहित सात बैंकों के खातों को सीज कर दिया गया है और जांच में इन खातों में करोड़ों रुपए के ट्रांजैक्शन होने की जानकारी मिली है। पुलिस ने कंपनी डायरेक्टर नेहा गुप्ता के महालक्ष्मी नगर स्थित घर में छापा मारा, लेकिन वो पति के साथ फरार हो गई है। ये जानकारी मिली है कि छापामार कार्रवाई के दौरान नेहा घर पर ही थी। वो मूलतः झांसी की रहने वाली है और उसने प्रद्युमन से प्रेम विवाह किया था। पुलिस के मुताबिक तकनीकी जांच कर कंपनी का डेटा एकत्रित किया गया है और कंपनी में 300 कर्मचारियों के होने की जानकारी मिली है। कंपनी के पास लगभग 100 सिम थी और पुलिस ने 60 सिम बरामद कर ली है और कंपनी ने ये काम करने वाले कर्मचारियों को ब्लैकलिस्ट करने के लिए सेबी को पत्र लिखा है। कंपनी के खिलाफ तनिष्क परदेशी नाम की एक लड़की ने भी धोखाधड़ी की शिकायत दर्ज करवाई है। उसे यहाँ नौकरी पर रखा गया था और उसकी ओरिजिनल मार्कशीट रख ली गई है। जब वो सोमवार को यहाँ ज्वाइन करने पहुंची तो वहाँ छापा पड़ चुका था। मामले में अमेरिका की एजेंसी एफबीआई ने मध्य प्रदेश के पुलिस महानिदेशक विजय कुमार सिंह से मुलाकात की और साइबर पुलिस की सराहना की। एफबीआई स्पेशल एजेंट माइकल और अमेरिकी दूतावास के police liaisoning officer Manu Sharma ने डीजीपी से मुलाकात कर उन्हें स्मृति चिन्ह भेंट किया और इंदौर के कॉल सेंटर से अमेरिकी नागरिकों के साथ ठगी करने वाले गिरोह का साइबर पुलिस द्वारा पर्दाफाश किए जाने पर मिलने आए थे। डीजीपी ने एफबीआई के दल को भरोसा दिलाया था कि साइबर क्राइम से प्रभावित अमेरिकी नागरिकों की मध्य प्रदेश पुलिस हर संभव मदद करेगी। एफबीआई के दल ने मध्य प्रदेश पुलिस द्वारा साइबर क्राइम पर नियंत्रण एवं साइबर क्राइम की घटनाओं का खुलासा करने की सराहना की। इस दौरान मध्य प्रदेश साइबर पुलिस और एफबीआई ने धोखाधड़ी के मामले की जानकारी साझा की। मामले की मुख्य आरोपी नेहा गुप्ता की तलाश जारी है और पुलिस द्वारा कुछ आरोपितों को गिरफ्तार भी कर लिया गया है और नेहा गुप्ता पर भी इनाम रखा गया है। गौरतलब है कि नेहा गुप्ता ने एडवाइजरी कंपनी trade India research के जरिए कई लोगों से करोड़ों रुपए की धोखाधड़ी की है और अब वो इस मामले में फरार चल रही है और पुलिस द्वारा कंपनी के तमाम खातों को सीज कर दिया गया है और कर्मचारियों के खिलाफ ब्लैकलिस्ट भी जारी कर दी गई है और कुछ लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है जिनसे पूछताछ की जा रही है और ये माना जा रहा है कि पूछताछ में और भी मामले सामने आ सकते हैं और फिलहाल मुख्य आरोपी नेहा गुप्ता की तलाश में पुलिस जुटी हुई है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.